हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, Pakistan की तरफ से India को नुकसान पहुंचाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ा जाता। हाल ही में आप सब लोगों को पता ही होगा कि कश्मीर के अंदर किस तरीके से Pakistan द्वारा अफरा तफरी फैलाने का कोशिश किया गया, जबकि India की तरफ से जब इसका जवाब दिया गया तो Pakistan अब इस चीज को डाइवर्ट करने के लिए एक नया गेम खेल दिया है। आप सबको पता ही होगा कि 2016 में उरी के हमले के बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तरफ से बताया गया था कि पानी और खून एक ही साथ नहीं बह सकता। इसका मतलब ये था कि India के तरफ से Pakistan के तरफ जाने वाले बिना मतलब का पानी, मतलब जिसके ऊपर India का हक है, वो और Pakistan के तरफ नहीं भेजा जाएगा। जबकि इस नैरेटिव का Pakistan में कुछ अलग ही मतलब निकाला गया। Pakistan का कहना है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ये नैरेटिव असल में Pakistan को चोट पहुंचाने के लिए India का एक नया स्ट्रेटेजी है, जिसके तहत प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी Pakistan के अंदर पानी का फ्लो पूरा पूरी रोकेगा। और जब पूरा दुनिया Pakistan के ऊपर नजर गड़ाया हुआ है और Pakistan को अपने हरकतों को सही करने का हिदायत दे रहा है, तो इससे दुनिया का ध्यान भटकाने के लिए Pakistan की तरफ से और एक नया गेम के तहत India के ऊपर ये इल्जाम लगा दिया गया कि India Pakistan के अंदर जाने वाले पानी को कम कर दिया है। और दोस्तों, इसके ऊपर जवाब देते हुए India की तरफ से ही बताया गया है कि Pakistan द्वारा लगाया गया ये एलिगेशन पूरा पूरी बेसलेस है। असल में जो एलिगेशन लगाया गया है उसमें पाकिस्तानी Indus water commissioner Syed Mohammad Mehr Ali Shah के तरफ से भारत के काउंटर पार्ट प्रदीप कुमार सक्सेना को एक चिट्ठी बुधवार के दिन भेजा गया, जहां पे उनका कहना था कि कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले चनाब नदी के ऊपर बने हुए मारला हार्डवर्क प्रोजेक्ट में ये दर्ज किया गया था कि भारत के तरफ से चनाब नदी में करीबन 31,853 क्यूसिक पानी भेजा जा रहा था, जबकि एक दिन बाद ही ये दर्ज किया गया कि ये पानी घट के 18,700 क्यूसिक तक पहुंच गया, मतलब करीबन 14,000 क्यूसिक का डाउनफॉल। और दोस्तों, इसका कोई सबूत ना देते हुए ही Pakistan साफ साफ लेटर में इसका इल्जाम भारत के ऊपर देने लगा। पर India Pakistan जैसे इतने गिरे हुए देश नहीं। India की तरफ से इस दावे को रिजेक्ट तो किया गया है, लेकिन पानी एक ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न होता है बोल के इसे लेके जांच पड़ताल किया जाएगा बोल के भी बताया जा चुका है। जबकि प्रदीप कुमार सक्सेना के तरफ से ये भी बताया गया है कि इन नदियों के ऊपर India के तरफ जो सबसे आखिरी गेज या मेजरमेंट पॉइंट है वहाँ पे इस वेरिएशन के अंदर या फिर Pakistan के तरफ से जो टाइमलाइन दिया गया है उसके दौरान कंसिस्टेंसी मतलब समानताएं देखा गया है और कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं देखा गया। तो दोस्तों, इससे आप लोग पता चल रहा होगा कि Pakistan ये इल्जाम पूरा पूरी झूठा लगा रहा है और दुनिया का ध्यान Pakistan के हरकतों से हटा के इस मुद्दे के ऊपर लाने का कोशिश कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब थोड़ा जानने का कोशिश करते हैं कि India और Pakistan के बीच में पानी को लेके असल मुद्दा है क्या। 1960 में दोनों देशों के बीच में इंडस वाटर कमीशन के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के प्रेजेंस में इंडस ट्रीटी के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। दोस्तों, इंडस वाटर कमीशन के दोनों देशों में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव इस मुद्दे को देखरेख करते हैं और हर साल ऑल्टरनेटिव तरीके से एक दूसरे के देश में इन दोनों कमीशनों के मीटिंग भी होता है, जिसपे यह सुनिश्चित किया जाता है कि साल भर के दौरान इन नदियों के पानियों को लेके क्या डेवलपमेंट हुआ है और आने वाले समय में पानियों का फ्लो बरकरार कैसे रहे या फिर इन पानियों के ऊपर अगर नया कोई डेवलपमेंट हो रहा है तो उसके ऊपर भी चर्चा होता है। Indus Waters Treaty के मुताबिक पूर्व हिस्से में स्थित तीन नदी जिनका नाम है Ravi, Beas और Sutlej, इसके ऊपर भारत का पूरा पूरी एक्सक्लूसिव राइट दिया गया है, जबकि India और Pakistan के बीच में बहने वाले जितने भी नदी है उसका टोटल पानी जो करीबन एक सौ अड़सठ मिलियन acre-feet होता है, उसमें से भारत को ओनली 33 मिलियन एकड़ पानी का इस्तेमाल करने का हक दिया गया, जबकि पूर्व हिस्से के जो नदी है इसका भारत 93 से 94 परसेंट पानी का इस्तेमाल करता है। तब भी अगर देखें तो India के तरफ से Pakistan में जितने भी नदी है उसके द्वारा जितना भी पानी फ्लो होता है उसका सिर्फ भारत सिर्फ 20 प्रतिशत ही इस्तेमाल कर पाएगा। पर अगर देखा जाए तो भारत की तरफ से इतना भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। दोस्तों वहीं पे पूर्व हिस्से के अलावा अगर पश्चिमी हिस्से के नदियों को देखें, मतलब Indus, Chenab और Jhelum नदी, जिसके ऊपर Pakistan को भारत से थोड़ा ज्यादा हक दिया गया है, लेकिन इन नदियों के पानियों के ऊपर भी India को कुछ एक्सक्लूसिव राइट दिया गया है, जैसे कि भारत इन नदियों के पानी का इस्तेमाल करके सिंचाई, navigation और डोमेस्टिक यूज के अलावा बिना किसी रोक टोक के या बिना पानी को रोके इलेक्ट्रिक जनरेशन भी कर सकता है और साथ ही साथ इन कामों के लिए भारत कुछ प्रतिशत पानियों को अपने हिस्से में रख सकता है। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत द्वारा अब तक ये अपने राइट का इस्तेमाल नहीं किया जाता था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 2016 में असल में जो बात बताए थे वो था भारत के हिस्से में आने वाला हर एक बूंद पानी भारत लेगा, मतलब Indus Waters Treaty को वायलेट ना करके इस Treaty के द्वारा भारत को जितने पानी का हक दिया गया है भारत उतना पानी का इस्तेमाल करेगा और ऑब्वियसली भारत का ये हक भी है। पर Pakistan जो अपने पानी का इस्तेमाल कर भी नहीं सकता है, उसे इससे कोई मतलब नहीं था कि भारत अपना हिस्से का पानी इस्तेमाल कर रहा है कि कुछ और कर रहा है। उसे अगर मतलब था तो सिर्फ प्रोपागेंडा करने का। Pakistan इस चीज को दुनिया के सामने ऐसे उठा रहा है कि जैसे भारत Indus Waters Treaty का वायलेट कर रहा है और Pakistan के हिस्से का पानी को मार रहा है। दोस्तों अगर देखे भी तो भारत अब तक 20 प्रतिशत पानी का इस्तेमाल भी नहीं करता है, जबकि Pakistan के अंदर जो 80 प्रतिशत पानी जाता है उनमें से Pakistan एक प्रतिशत पानी को भी इस्तेमाल करने लायक या स्टोर करने लायक अपना कैपेसिटी को डेवलप नहीं कर पाया, जबकि Indus Waters Treaty के ऊपर हस्ताक्षर हुए करीबन 60 साल हो चुका है। 60 साल के अंदर Pakistan द्वारा एक भी ऐसा डैम नहीं बनाया गया है जो इन पानियों को स्टोर कर पाए और बिना मतलब का समुन्द्र में बह जाने से रोक पाए। अब सवाल उठता है कि Pakistan को इसके ऊपर सवाल नहीं उठाना चाहिए कि भारत कितना पानी रोक रहा है, बल्कि अपने वहाँ पे कैपेसिटी बनाने के बाद ही बताना चाहिए कि भारत पानी रोक रहा है कि पानी छोड़ रहा है। इवन बहुत सारे पाकिस्तानी एक्सपर्टों का तो ये भी मानना है कि Pakistan के पास इतना कैपेसिटी है ही नहीं कि वो मेजर करे कि India के तरफ से कितना पानी भेजा जा रहा है या Pakistan कितना पानी का यूटिलाइज कर रहा है। तो ऐसे वक्त में सवाल ये भी उठता है कि Pakistan के तरफ से जो चौदह हजार क्यूसिक का डेटा दिया गया है वो डेटा क्या Pakistan चाइना से जनरेट करके लाया? तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से अगर अपने हिस्से का पानी का इस्तेमाल किया जाता है तो ये सही है कि गलत है? कमेंट करके जरूर बताइए। और Pakistan जिस तरीके का हरकत कर रहा है उसके जवाब में भारत को क्या करना चाहिए जरूर बताइएगा। और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक में सपोर्ट कीजिए। और अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।